Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे UNIVERSAL ANTIDOTE के बारे में। UNIVERSAL ANTIDOTE मतलब कि ऐसा ANTIDOTE कि जब हमें poison का जो नेचर है, कि NATURE OF POISON completely है UNKNOWN, कि हमें पता ही नहीं है कि कौन से प्रकार का poison है, तो उस वक्त ये UNIVERSAL ANTIDOTE जो है वो यूज़ किया जाता है। तो हिंदी में समझे तो ऐसा विषप्रतिकारक कि खासकर जब हमें जहर की प्रकृति कंप्लीटली अज्ञात है, कि जहर की प्रकृति हमें पता नहीं है, तो उस वक्त ये UNIVERSAL ANTIDOTE जो है वो यूज़ किया जाता है। तो ये UNIVERSAL ANTIDOTE के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे मेन UNIVERSAL ANTIDOTE के अंदर तीन ऐसे पाउडर्स का कॉम्बिनेशन है कि जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बट ये कौन से पाउडर है वो आगे हम जानेंगे लेक्चर के अंदर कि ये पाउडर नंबर वन, ये सेकंड पाउडर और ये थर्ड पाउडर। तो ये तीनों पाउडर का जो कॉम्बिनेशन है वो यूज़ किया जाता है एज अ UNIVERSAL ANTIDOTE. तो इसी के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon. Also use the app PharmaRocks की जहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं हमारा study material, test series and the video lecture for various pharma competitive examination. तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए कि ANTIDOTE क्या है। तो ANTIDOTE की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। तो ANTIDOTE is a substance that can counteract a form of poisoning. कि जब हमें कोई poisoning होता है तो ये poison के सामने जो काउंटरएक्ट आपको करना है या फिर काउंटर अटैक आपको करना है, तो जो सब्सटेंस हम यूज़ करते हैं उसको कहा जाता है ANTIDOTE. कि समझो कि किसी को कोई एक्स चीज़ का हुआ है poisoning, तो उसको रिड्यूस करने के लिए हम जो सब्सटेंस को वाई यूज़ करेंगे तो वाई सब्सटेंस को एक्स का कहा जाएगा ANTIDOTE. तो ANTIDOTE जो वर्ड है वो है ग्रीक वर्ड, कि पूरा वर्ड जो इस तरह से कि एंटी Antidonai करके जो पूरा वर्ड है कि जो ग्रीक वर्ड है और उसका मतलब होता है given against, given against. And antidote is a chemical, especially a drug that limits the effect of poison. कि जब कोई पर्सन को poisoning होता है किसी भी हार्मफुल सब्सटेंस का, तो उस वक्त उसकी जो इफ़ेक्ट है उसको लिमिट करने के लिए या फिर उसकी जो इफ़ेक्ट है उसको रिड्यूस करने के लिए हम जो सब्सटेंस यूज़ करते हैं वो कहा जाता है ANTIDOTE. सो ANTIDOTE स्पेशली क्या है, केमिकल से, और वो ऐसे मेडिकेशंस भी हम कह सकते हैं या फिर ऐसे सब्सटेंस भी कह सकते हैं कि जो poisoning को कम करने के लिए हम यूज़ करते हैं। So it is a way of preventing और acting against something bad which is dangerous for the life. कि जब किसी को लाइफ के लिए जो डेंजरस कोई सब्सटेंस बन जाता है कि जिसको हम कहते हैं कि poisoning, तो उस वक्त उसको प्रिवेंट करने के लिए हम जो मटेरियल यूज़ करते हैं, कोई सब्सटेंस यूज़ करते हैं, that is a antidote. So poison antidote destroy the poisoning. कि poisoning जो है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए हम यूज़ करते हैं poison antidote. तो ANTIDOTE की ज़रूरियात क्यों है कि एंटीडोट्स जो है वो क्यों डिज़ाइन किए जाते हैं, एंटीडोट्स क्यों बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले तो बात यह है कि जब किसी सब्सटेंस की होती है टॉक्सिसिटी, ये पॉइंट समझना ज़रूरी है कि टॉक्सिसिटी का यहाँ पे मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जब आपको कोई टॉक्सिसिटी होती है कि कोई ड्रग सब्सटेंस की टॉक्सिसिटी होती है, कोई दूसरे सब्सटेंस की टॉक्सिसिटी होती है, या फिर ऐसे कोई केमिकल्स वगैरह की आपको होती है टॉक्सिसिटी, तो उस वक्त वो टॉक्सिसिटी को कम करने के लिए एंटीडोट्स का होना ज़रूरी है। सेकंड बात है कि misuse of the drug and the poison, कि जो poison होता है एज वेल एज कोई ड्रग है, कोई मेडिसिन है कि जो यूज़ की जाती है अलग अलग डिसीज़ के ट्रीटमेंट के अंदर, बट जब इनका हो किसी भी तरह से मिसयूज़, कि जब कोई उसका मिसयूज़ करे, उसका ओवरडोज ले ले या फिर एक्सेस अमाउंट में उसको यूज़ करते हैं, तो उस वक्त ANTIDOTE होना ज़रूरी है कि जिसके कारण जो पर्सन ने ये मिसयूज़ किया है उसका जो लाइफ है वो हम सेव कर सकते हैं बाय गिविंग this ANTIDOTE. तो एंटीडोट्स की ज़रूरत इसीलिए है। दूसरा रीज़न जाने तो जो ज़रूरियात सबसे पहले तो मिसयूज़ को या फिर जो टॉक्सिसिटी है उसको कम करने के लिए ही है, और ऐसी ब्रांच की जहाँ पे इस टाइप के poisoning और उसके ANTIDOTE से रिलेटेड स्टडी होती है वो हम कहते हैं Toxicology. तो toxicology is the study of the effect of poisons on the functions of the living system. All things are poison, all things are poison and nothing is without the poison. Only the dose permits something not to be poisonous. तो ये जो है वो हम कह सकते हैं गोल्डन सेंटेंस है आपके लिए, जिसका मतलब ये होता है कि हर ऐसी चीज़ की जिसका मिसयूज़ होता है, एक्सेस अमाउंट में यूज़ होता है, वो कही जाती है poison. और उसका जो डोज है वो ही उसको ड्रग भी बनाती है और वही डोज उसको poison भी बना देती है। समझो कि कोई मेडिसिन है कि उसका जो डोज है, समझो कि फॉर एग्जांपल fifty M G, sorry five hundred M G per day उसका टॉलरेटेड डोज है किसी पर्सन के लिए। अब यही जो है उसका डोज है कि ये डोज पे वो रहेगा कंप्लीटली सेफ। बट जब मिसयूज हो और ये, ये एक के जगह समझो कि कोई पर्सन मल्टीप्लाई बाय टेन जितना कर दे और वो डोज समझो कि ले लेता है फाइव थाउजेंड एम जी जितना, तो वही क्या हो जाएगा, पॉइजनस हो जाएगा। All things are poison and nothing is without the poison. Only the dose permit something not to be poisonous. कि ये पॉइजनस हो चुका है समझो कि उसको आप एक्सेसिव अमाउंट में यूज़ करते हैं, तो जब उसका डोज आप रिड्यूस कर देंगे या फिर उसको प्रॉपर मैनर में यूज़ करेंगे तो वो जो है वो पॉइजनस नहीं होगा। तो what is the universal antidote, कि जब हमें नेचर पता नहीं है कि कौन से टाइप का poison है तो उस वक्त UNIVERSAL ANTIDOTE यूज़ किया जाता है। तो universal antidote is called because it is use in all cases of poisoning. It can be use in all cases of poisoning, especially when the nature of poison is unknown. कि हमें पता ही नहीं है कि कौन से टाइप का poisoning हुआ है कोई पर्सन को, तो उस वक्त उसकी जान बचाने के लिए, to save the life of that person, we use this type of universal antidote. And universal antidote is given around 50 to 30 gram orally, 15 से लेकर 30 ग्राम जितना वो ओरली दिया जाता है। And it can be repeated 12 to 24 hours, कि depend on person's condition उसका जो डोज है वो रिपीट किया जाता है 12 से लेकर 24 आवर्स के बीच में। तो हिंदी में हम कहें तो विषप्रतिकारक की खासकर जब आपको किसी जहर की प्रकृति पता नहीं है, जहर की प्रकृति अज्ञात है, तो ये UNIVERSAL ANTIDOTE यूज़ करते हैं। तो अब सवाल ये है कि ये UNIVERSAL ANTIDOTE का कंपोजिशन क्या है। तो यहाँ पे जो हम स्क्रीन पे देख रहे हैं उस तरह से जो उसका फर्स्ट इंग्रेडिएंट है that is a Charcoal, कि Charcoal जो है वो उसका फर्स्ट इंग्रेडिएंट है UNIVERSAL ANTIDOTE के अंदर, और वो यूज़ होता है टोटल क्वांटिटी के 50%। और पार्ट्स के अंदर हम देखें तो वो दो पार्ट में यूज़ होता है। फिर जो सेकंड जो हम स्क्रीन पर देख रहे हैं that is magnesium oxide, कि ये है हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट और वो यूज़ होता है टोटल क्वांटिटी के 25% और उसका है 1 पार्ट। और तीसरा component that is a tannin, third ingredient है वो है टेनिन। तो टेनिन का जो हम प्रपोर्शन देखें तो वो है 25% और उसका पार्ट हम देखें तो 1 पार्ट, मतलब कि समझो कि पूरा कैलकुलेशन करेंगे तो 50 प्लस 25 प्लस 25, मतलब कि टोटल कंपोजिशन समझो कि 100% है या फिर 100 ग्राम आप बनाते हैं तो वो 100 ग्राम के अंदर आप 50 ग्राम जितना Charcoal लोगे, 25 ग्राम जितना लोगे मैग्नीशियम ऑक्साइड और टेनिन लेके आप 25 ग्राम, और उसको अच्छे से यूनिफॉर्मली मिक्स करने से जो आपका ANTIDOTE तैयार होगा वो कहा जाएगा UNIVERSAL ANTIDOTE. तो इस तरह से आपको अच्छे से समझना है कि समझो कि आपको 100 ग्राम जितना बनाना है तो उसका मतलब यह होगा कि 25 ग्राम आपने यूज़ किया है ये टेनिन, तो ये होगा एक part. Same same part magnesium oxide का आप लेते हैं 25 ग्राम, तो वो भी एक पार्ट हो गया। और दो पार्ट मतलब कि 25 से डबल लेना पड़ेगा, that is यहाँ पे 50 ग्राम। तो प्रपोर्शन हम देखें तो 2 जेम 1 जेम 1 इस तरह से भी हम लिख सकते हैं कि Charcoal, मैग्नीशियम ऑक्साइड और टेनिन का जो प्रपोर्शन रहेगा 2 जेम 1 जेम 1 in this UNIVERSAL ANTIDOTE. अब तीनों के बारे में डिटेल में जानते हैं, तो सबसे पहले जानिए Charcoal के बारे में। तो Charcoal, तो Charcoal समझो कि कोई भी चीज़ जब हम जलाते हैं तो लास्ट में जो हमें मिलता है कि Charcoal की ऑब्टेन फ्रॉम Burnt bread और toast result in adsorption of poison, कि poison को एड्सॉर्प्शन करता है ये Charcoal की। जब किसी भी चीज़ को हम जलाते हैं तो उससे है जी हमें ये Charcoal मिलता है। ऐसे समझो कि कोई फूड आइटम से लाइक ब्रेड है, टोस्ट है, उसको भी समझो कि आप बर्न करते हैं तो उससे भी हमें Charcoal ऑब्टेन होता है। सेकंड है मैग्नीशियम ऑक्साइड की जिसका प्रपोर्शन है 25% obtain from the milk of magnesia which result in neutralization of poison. तो ये क्या करेगा, poison को न्यूट्रलाइज करने का काम करेगा। और जो तीसरा इंग्रेडिएंट है हमारा tannin, obtain from the strong tea which result in precipitate the metal, alkaloid, glucosides and neutralization of alkali. तो यहाँ पे एमसीक्यूज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है तीन कि Charcoal, तो Charcoal का रोल क्या है, तो एड्सॉर्प्शन का जो रोल है वो है Charcoal का। फिर poison को न्यूट्रलाइज करने का जो रोल है वो है मैग्नीशियम ऑक्साइड का। और तीसरा कि न्यूट्रलाइजेशन ऑफ अल्कली, समझो कि अल्कली टाइप का कोई poison है, ग्लूकोसाइड से अल्कलॉइड है, कोई मेटल है तो उसको प्रेसिपिटेट करवाने का एज वेल एज न्यूट्रलाइजेशन का काम करेगा ये टेनिन। तो इस तरह से ये कंपोजिशन जो है UNIVERSAL ANTIDOTE के जो इफेक्टिव साबित होते हैं कि जब आपको कोई नेचर ही पता नहीं है तो जब ये कॉम्बिनेशन जब हम टू जेम वन जेम वन प्रपोर्शन के अंदर यूज़ करते हैं कि 50 ग्राम आपने ले लिया Charcoal ले लिया, 25 ग्राम आप लेते हैं, 25 ग्राम जितना मैग्नीशियम ऑक्साइड और सेम 25 लेते हैं आप टेनिन, तो टोटल जो आपका 100 ग्राम आपको कंपोजिशन मिलेगा that is your universal antidote की जिसके अंदर one gem one gem two proportion के अंदर ये तीनों इंग्रेडिएंट्स प्रॉपर अवेलेबल होंगे। और इसको अच्छे से आपको यूनिफॉर्म मिक्स कर देना है जिससे प्रॉपर जो है वो यूनिफॉर्म मिक्स कर होने के समझो कि आप पेशेंट को 15 ग्राम कंपोजिशन देते हैं तो उसमें भी प्रॉपर यूनिफॉर्म रहे वो मिक्सचर। पेशेंट को समझो कि आप 30 ग्राम देते हैं तो भी वो प्रॉपर यूनिफॉर्म मिक्सचर होगा 100 ग्राम का, तो प्रॉपर जो डोज है ANTIDOTE का वो पेशेंट को मिलेगा और जिससे उसकी जो है वो रिकवरी हम करवा सकते हैं। तो ये था special lecture about the UNIVERSAL ANTIDOTE. Thank you friends for watching. Join करिए WhatsApp group nine four two six one eight zero three six PharmaRocks का व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए एंड शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। यूज़ कर सकते हैं PHARMAROCKS का ऐप कि जहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture. So good luck and all the best.